कि आए मैंगे इसे एम लोग एक नेया टपिक के आ रहे हैं क्लेंडर का तू अ आप उसे भावि देख सकते हैं और आज कम लोग डे निकालना बताएंगे कैसे दे को फाइंड करते हैं देख ली है देखे हम लोगों कि जितना पहले हमने को क्लियर किया था पहले हम उसको भी बार क्लियर करते हो चलते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था कि दो years होते है एक होता है leap year और एक होता है non leap year तो leap year में 366 days होते हैं जिसमें 52 weeks होते हैं और two extra days होते हैं और non leap year होता है उसमें 365 days होते हैं और 52 weeks होते हो one extra days होते हैं तो मैंने आपको पताया था कि हमें इन week से कोई भी मतलब नहीं है हमें जो ये extra days होते हैं हमें इन से मतलब होता ह वह लगो करते हैं कि हमारे लीप ये अखीने की वह पाटते हैं। आप सबसे पहले आता है हमारा century तो century year में कितने extra days होते हैं century year में आप 100 जब होगा तो 100 पर 5 extra days होते है 200 पर 3 extra days होते है and 300 पर 1 extra days होता है और 400 पर again क्या हो जाता है 0 extra days हो जाते है अब आप 400 की बात करेंगे आगे आप देएंगे सर ऐसे आगे क्या करना है देखिए अब 400 के बाद अगर आप 500 पर आएंगे जहां पर मेरे 0 एक्ष्ट्र डेस हो गाए तो यानि फिर से यह क्या करेगा पूर पहुंच जाएगा और यह देखिए 500 यानि आप कितने 100 पर 500 पर कितने हो जाएंगे 5 extra days कितने हो जाएंगे 5 extra days हो जाएंगे और फिर देखे 6-hundred-day पे आएंगे तो 3 extra days हो जाएंगे 700 पे अगेट यह वर्शजों दुपारा कांट्यू जाता है और 800 पे कितने हो जाएंगे 0 extra days हो जाएंगे तो यह ऐसे ही continue होता रहेगा तो में हम लोग ये continue देखते हैं कि 100, 200, 300 और 400 को count करते हैं कि 100 पर 5 extra days है, 200 पर 3 extra days है, 300 पर 1 extra days है, 400 पर 0 क्योंकि अब जैसे अगर आप से कोई भी बात कीगे, 900 की बात कीगे तो 1900 means आवाद होगी कि 1600, 1600 पर क्या होता है कि 400 से divide हो जाता है तो century year में क्या होता है कि century year leap year नहीं होता, every century year leap year नहीं होता हमें ऐसा जो century year होता है, वो 400 years बाद ही leap year बनता है तो जो leap year है 400 आए, तो 1600 है, तो 1600 तक आपका 0 हो जाएगा तो यानि 1700 से start करेंगा, तो 1700 आपका 5 extra days हो जाएगा 1800 में आपके 3 extra days हो जाएंगे और 1900 में आएंगे तो आपको 1 extra days मिलेगा तो इसी तरह 19th century पे तब आपको पता चलेगा कि कितने extra days बढ़ते हैं तो में ये count करना जरूरी है कि 100, 200 और 300 याद करना जरूरी है कि आपको ये पता होना चाहिए कि 100 पे 200 पे 300 पे कितने extra days होते हैं अब हम लोग बात कर लेते हैं कि year में हम लोग extra days कैसे count करते हैं देखें अब year में आपको पता है कि January में आपको ये पता है कि 31 देखें मैं बात कर रहा हूं January तो January में कितने extra days होते हैं देखें कितने दिन होते हैं 31, तो 31 को अगर आप 7 से डिवाइट करतें, तो 7 से डिवाइट करने पर 4 week हो जातें, और 3 extra days बरतें, तो यह हमने आप सो पहले ही बोला कि हमें extra days से मतलब हैं, ना कि week से, तो हम यह जो week वाला बार्ट है, इसे हटा देतें, और हम इसके extra days count कर लेतें, तो अब देखें, जनव 29, लीप यर अगर आता है, तो लीप यर में फरवरी 29 days की होती है, तो उसमें वहाँ पर 1 extra days हो जाता है, मार्च में इसी तरह हम लोग 3, आपरेल में 2, माई में 3, जून में 2, जुलाई में 3, अगस्त में 3, सेटमबर में 2, तो इसी तरह हम लोग 1 by 1 कर सकते हैं, अगर आप कहीं पर भूल जाते हैं, आपको नहीं पता किस में 31 days होते हैं, किस में 30 days होता है, बहुत एक simple formula दे रखा है, ठीक है, हमारे घर पर बताया जाता है, हमारी माने आपको भी बताया होगा, कि एक सरसे मुठी बंद कर लेते हैं हम लोग, और इस पर पताते हैं कि यह जो उपर आपको जाता है, जनवरी मार्च, अपरेल, मई, जून, जुलाई और जुलाई के बाद अगस्त, तो जुलाई वाला 31 days और अगस्त भी आता है, तो आप इस तरह से इसको count कर सकते हैं, आपको मैंने weeks किल में आया था, तो weeks में मैंने कहा था, Sunday हमेशा क्या रहेगा, 0, Monday 1, Tuesday 2 Wednesday 3, Thursday को 4 से लिखते है, Friday को 5 से code करते है, Saturday को 6 से code करते है, अच, अब इसके बाद भी, अगर आमने लगता है कि थोड़ा question बढ़ रहा है, question थोड़ा सा tough होता चला जा जा रहा है, मलग time हमें ज्यादा लग रहा है, तो हमने एक trick के लिए निकाली, कि trick में क्या है कि अगर आद नहीं करना पड़ेगा, आप के वल, आप इसको निकाल सकते हैं, ऐसे ही, लेकिन ये आपको मैंने आपको लिख रखे हैं, अभी क्या है, इसको आपको क्या है कि जनवरी में 3 डेस, जैसे अगर आप से कोई question अक्टूबर का पूछा गया है, तो अक्टूबर में आपक अक्टूबर में जो भी date दी गई है, आप उस extra days लिख दीजे और आपका answer आजाएगा, तो ये leap year के लिखा है और ये non leap year के लिखा है, अभी हम लोग questions करेंगे, तो और ज्यादा अच्छे से clear हो जाएगा, देखें, अब मैंने आपके समय के questions लिखा हुआ है, मैंने लिख जाएगी which day is fall on 14th of September 1964, तो अब आपको ये day निकाला है 14th of September 1964, तो हम लोग जब भी कोई question करने आदे, अब जो भी आपको year दे रखा है, तो ये year अभी complete नहीं हुआ है, तो जब complete नहीं हुआ है, तो हम हमेशा उससे जो complete हो चुको है year, पहले हम उनको count करते हैं, तो हमेशा इसमें एक माइनस कर लेते, माइनस मतलब इसका सीधे से आप 64 दे रखा, तो आप पहले 1963 तक जाएंगे, तो 1963 तक जाएंगे, तो कैसे क्या करना है, देखे, पहले तो आप century देखे, क्या है 1900, जो complete हो चुकि ये 19th century, तो आपको ये पहले 1900, क्योंकि पहले आपको यहां तक क extra days देखने, then इसके बाद, अब अगर आप जाते हैं, मैंने क्या बोला, 63 तक, तो अब आप पहले जाएंगे 63 तक, अब 63 जाने के बाद, अब आपको कौन सा डे फार्ट करना है, 14th of September 1964, तो पहले 1900 आगे, फिर 16 आगे, फिर 14 September आगे, तो अधगे, तीन पागो में मैंने इस 1900 में, इसमें कितने days extra होंगे, मैंने बोला, 1900, तो 1900 देखिए, आप करेंगे, तो देखे, 1600 और प्लस कितना है, 300, तो 300 में कितने extra days होते हैं, 1, तो 1900 में भी कितने हो जाएंगे, 1, 63 जा रखा है, तो अब आप देखिए, 63 में, 63 years हैं, तो 63 हैं, मैंने कितने leap year होंगे, अब आ देखिए, आगर हमें इसको 4 से डिवाइड कर दूँ, तो 4 से डिवाइड करने पर जितना भी आए जाएगा, वो हमाई ये leap year होंगे, अब जैसे अगर 4 से मैं डिवाइड करता हूँ, तो 4 बंजा 4, and 2, 3, 4 फाइजा 20, यानि 15 आपके leap year होंगे, तो अब देखिए, 15 leap year हैं और जो बचे हुए, year बचे हुए, वो आपके क्या हो जाएंगे, non leap year हो जाएंगे, तो non leap year कहते हो गए, 48, अब देखिए आप, इसको अगर आप count करने जाते हैं, तो अब देखिए 15 है, तो अब देखिए, जो leap year है, तो उसमें 2 extra days होते हैं, जो leap, non leap year है, उसमें 1 extra days होता ह है, तो आप इस तरह से पहले यहां तक के extra days count कर लें, और फिर जब आप 14 September तक जा रहे हैं, तो अब आप क्या करेंगे, पहले January स्टार्ट करेंगे, कहां से start करेंगे, January से, तो देखिए January में कितने एक दिन extra है, 3, February में कितना है, अब यह आप जिक कर लिजे कि हमारा leap year तो तो 1964 को 4 से divide कर लिजे, यह 4 से अगर डिवाइड है तो मेरा leap year होता है, तो मेरा फरवरी में कितने count करेंगे, one count कर लेंगे, then March में count कर लिजे, 3, April में count कर लिजे, 2, then मही में count कर लिजे, 3, June में count कर लिजे, 2, चुलाई में count कर लिजे, 3, August में count कर लिजे, 3, and September पूछा गया है, तो September वाले को count नहीं करना है, September में, जिस date तक पूछा गया है, उसी date तक जाना है, 14 September तक बोला गया था, 14 से ही कर लेंगे, यह तो आप 7 से divide कर कर लिजे, 7 से divide करेंगे है 7 2 जा कितना होता है 14 होता है तो आप यह extra days कितने आएंगे 0 तो आप 0 लिख लीजे अब यह तो पूरे extra days अब count कर लीजे अब आप देखें अगर इस तरह से extra days count करते हैं तो देखें कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा प्लस यह 30 हो जाएगा प्लस 48 हो जाएगा और इस वाले days को पूरा count कर लेते हैं तो लोग 3 1 4 4 3 7 7 और 2 9 9 और 3 12 12 और 2 12 और 2 14 और 14 और 6 20 अब हम इसको पूरे को add कर लें तो 30 20 50 और 50 50 50, 48 कितना हो जाएगा 28 और 11 99 तो 99 extra days हो गए तो 90 जितने भी extra days हो गए आपके तो आप 99 है तो अब इसमें क्या होगे week बन को पने होगे तो हम इसको 7 से डिवाइट कर देते तो week बने होगे 7 से डिवाइट कर देते हैं तो 7 बन जा 7 और 29 तो 7 पोर जा 28 चा कितना? 1 में यह तो विल गए मों किसके लिए कोड किया जाता है मंडे के लिए किये जाता है यानि इतन हुआ बगा एक बेसिक है कि हम ने का एक से कुछ लेकर में ने काल दिया Invest Is हमारे पास कोशिए में पेपर टैम में, थोड़ा गाली टैम कं होता है, तो थोड़ा यूंकि उसके लिएे ट्रिक्स निकालते है, कि उसी हrams लिए MR हम जोती है प्रिभाद चयर्द का हुटी है, वैसा मैं आपको सीधे बतादू, तो मैं आपको बता देता हूं तो आप भी नहीं करेंगे तो आप यह सिंपल आपको इसी ही रहे जाए गा फिन देकिन देके आपको वेले बताए कि वन रहे गा तो तो अब देखे 63 है, देखे अब आप एक बताईए कि 63 years का means हो गया कि 63 तो आपके पास minimum extra days हैं, तो हम 63 यह 63 extra days लिग लेते हैं, अब मैंने का कि 4 से divide करने पर जितने leap year आए, वही तो और extra days हो जाएंगे, क्योंकि देखे जितने leap year बन रहे हैं, वही तो और extra days बना रहा है, तो अगर 4 से divide करने पर कितने आजाएंगे, 15 आजाएंगे, तो वह जो हमारे 15 निकल के आए, वही हमारे क्या हो गया है, और extra days हो गया है, तो इसको हम उसी जगह पर बस प्लस को, उसी इतने ही years को, और extra days पर प्लस 5, 15 कर देंगे, आप देखे 14 साफ September बोला गया, तो मैंने का, अगर आपको इस तरह से करना है, तो आप इस तरह से कोर्स जाद कर लें, तो मैंने का, लीपियर है 1964, अब लीपियर है, तो लीपियर वाले कोर्स चलेंगे, लीपियर कोर्स में चलना है, तो मैंने का, अगस्त तक आजाएंगे, अगस्त में कितना मिल रहा है, 6 extra days मिल रहा ह तो चलिए भाई अगस्त में निकाल लेते हैं अगस्त के 6 एक्ट्रा रेता है तो हमने 6 लिख दिया अब 14 September तक पूछा गया है 14 September पूछा गया है तो आप 14 लिख दीजे 14 September तक या तो आप 14 लिख दीजे या फिर आप 7 से डिवाइड करके उसका लिख सकते हैं अब फिर उठाके आप इसको प्लस कर लिजे अब अगर आप इसको फिर से प्लस करते हैं देखे 163 64 हो जाएगा 64 और 6 770 और 70 उसको फिरती ति और 85 अभड़ी यह एक्स टेस निकलके आगया मेरे 85 तो हमने का कि एक्स ट्राइस में तो वीक बन गया हुंगे तो वीक से डिवाइड का आप 7 से डिवाइड कर दीजे मैंने 7 से इसको डिवाइड कर दिया तो 7 बंजा 7 आ जाएगा और 7 टूजा 14 तो देखें जो मैंने 12 वीक बन गए और फिर क्या मिला एक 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 स्टाडेस मिल गया से चीज चाहे आप उससे कीजिए और चाहे इससे कीजिए लेकिन यहां से करें गे तो थोड़ा सा मेमोट बता नीकालाएगे मैं लएक कि invention nahion export कर सकते के अगर आप कोर्स याद कर सकते तो बहुत अच्छा है इसके लिए ट्रिक्स भी कुछ ऐसे कि सिंपल सा आप बना सकते हैं कि अगर जैसे इस तरह करका है तो अप लिपिर में जाएंगे तो 340, 250, 361 and 462 तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं वैसे इसमें भी है 336 तो लिख सक सकते हैं तो इस तरह से आप कोई भी कोई आकर आपको निकालने को बोला जाए बहुत सिंपल हो जाता है इस तीज के लिए हम लोग नेक्स्ट को फिर से एक कोशन के तुरू अकर हम लोग इसको और जा सकते हैं जैसे हम लोगों लास्ट कोशन में बताया वैसे ही देखिए अब इस वाले कोशन भी और और उससे और अच्छा सा किलियर हो जाएगा मैंने बोला कि विच डे इस फॉल और 15 अगस 1989 अब देखिए 15 अगस 1989 है तो मैंने का अब पहले क्या करना है सबसे पहले दीखना है कि 1989 अभी चल रहा है तो जो चल रहा है उसे नहीं काउंट करते है कब तक हो जाएगा है 1988 तक तो 1988 तक करने के लिए पहले कितना है 1900 जो हमारी century complete हो चुकी है एद देन अब कौन से एर कंप्ली ओचुके एटी एड तक एर कंप्लीट हो चुके देन अब हमें काउन से तक जाना है 15th of August गुला में curiosum अब मैंने बूला कि 88 तो 88 अइस तो आपको ॉर इस निकालने के लिए लिए चंहें अहीं और था जाएट तो énट लेस हो गए अब देखिए फिफ्टीन तो अगस्ट नाइटीन या तो अब आप दोनों कर सकते हैं कि आप जनवरी फरवरी करें कि जनवरी में 3 होता है फरवरी में 0 है क्योंकि 1989 है नौन लीपियर है तो फरवरी ये है तो इस तावा काउंट कर लें या फिर अगर आपको कोड़ पता है जुलाई तक बहुतरत अएक कि तो पता चल जाएगा जुलाई में 30 1 आप देखिए अब को सब्सक्रास देघे कर देंगे तो आप आपके लिए सिंपल हो जाएगा क्योंकि 7 से डिवाइट करेंगा तो 7 तो 14 यानि टू वीक बन गया तो कितना एक्षा डेस वरेगा वन तो आप यहाँ पर उसकी जगर पे वन भी लिख सकते हैं तो आपने वन कर लिख दिया अब उठागे आप इसको एड़ कर दीजा दें कि 88 और 22 कितना ह रहन हो जाएगा और 134 एंट पाइट कितना हो गया 15 15 एन एक्षा डेस हो गया तो यह एक्षा डेस हो घ्रेस अनुट्रेश जो होते हैं में 0 1 2 3 4 5 और 6 तक एब जाएट कि देंगे जीरो संडे है उसे यह मत्लब नहीं एक्शा डेस आपके वहीं इच्छा यह है मंडे पे एंग सटाइड के लिए six तो एक्षार देज नहीं तो आप सेवें से इसको डिवाइड कर दीजे डिवाइड करेंगे तो वीग बन जो जितने वीग होंगे वो निकल जाएंगे तो seven बन जा seven क्या मिला four four five कितना हो जाएगा 45 45 को करेंगे तो seven six तो यह हमारे क्या हो गए वीग हो गए तो आप इन्हें हटा दीजे मिल बचा कितना थी तो यह three है तो fine कर सकते हैं बहुत ही simple है और आप मात रखिए कि minimum 30 seconds में आप इस question को बहुत simple से अराम से करके लेके जा सकते हैं अभी मैं आपको एक नया इसमें एक question और यह तो बहुत simple से हम लोग देर निकाले के लिए होता है कभी-कभी एक question यह आ जाता है कि if today is Friday and which day is fall on after 63 63 days तो वहाँ पर बच्चे थोड़ा सा घबड़ा जाते हैं अगर आज वेड़नेस दे था दे 63 दे वात क्या होगा लेकिन वहाँ पर नहीं बहुत simple हो जाता है आप देखें लिख लीजे Friday और कितने दिन बात बोला गया है 99 अब Friday का quote कितना होता है मैंने आपको बहुता है कितना होता है 5 होता है प्लस कितना 99 आप एड़ कर लिजे कितना जाएगा 104 तो यह आपका वीक बन गए इतने में अब बचा कितना 6 यानि उस दिक कौन सा दे बचेगा Saturday सिक्स के लिए code किया जाता है Saturday के लिए तो देखें सिंपल हो गया कुछ नहीं करना है आपको टैन सेकेंड कांसर से बस आपको इतने देख लेना है कि फ्राइडे फ्राइडे के लिए कौन सा कूल होता है कितने दिन बोला गया है आप उतने कोई एड़ कर दीजे उसमें आप से 99 डेस बोला गया है तो आप इसी कोई 7 से डिवाइड कर दीजे 99 को अगर 7 से डिवाइड करेंगा यहां पर तो देखें 7 बन जा 7 7 फोर जा 28 क्या मिला 1 एक्टाइडे मिला तो फ्राइडे में आप प्लस बन कर दीजे क्या हो जाएगा से डिवाइड हो जाएगा तो आप इस तरे से भी कर सकते हैं और इस तरह से भी करते हैं बहुत सिंपल हो जाता ißt है सिर्क कोश्ड करने से अब मैं आपको एक चीज और बताने जा रहों कि एर जो हैं वह से कैसे रिपीट होतें कि कौन सा year है जो same calendar जैसे कि अगर आज मैं मान के चलता हूं कि अगर आज वेडनेस डे है तो after ऐसे कब कौन सा calendar आएगा कि आज के दिन वेडनेस डे ही होगा तो यह मैं आपको अभी clear करता हो चलता हूं बस आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि calendar means extra days अगर आप यह ध्यान रखेंगे दिन आपके सामने कोई साभी questions आएगा आप उसको कभी भी नहीं घब राएंगे अब देखें के calendar है extra days अब मैंने कहा कि अगर जैसे कोई भी days की बात कर रहा है कि यह कब repeat होगा जैसे मान लीजे कि 2000 मैंने गुला कि 2006 बोला कि 2006 आगे कब repeat होग सेम यर कांडर तो 2006 की जब भी बात होगे 2006 तो अगे कर रहा बीडो का देकि यर 12 हम लोग क्या करते है extra days काउंट कर लेक्टेय तो雜ें protein क्रिखें टिस यह वें ऺई इस एक्स्टा डेस मिलेगा, देखे, 7 तो कितना एक्स्टा डेस मिल जाएगा, 1, 8 करेंगे, तो कितना एक्स्टा डेस मिलेगा, अगे 2 मिल जाएगे, आप देखे, 9 है, तो देखे, एक्स्टा डेस करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 1, 10 करेंगे, तो एक्स्टा डेस कितना हो जहां पर 0 होगा जिस year में तो उसके next वाला year वो होगा उसका क्या होगा repetition होगा लेकिन अब देखे यह टूरां 12 रिपीटिशन होना चाहिए लेकिन repetition नहीं दे रखा है अब क्यों क्यों कि देखे टूरां 6 जो है वो मेरा नॉन लीपियर है और जो repeat कर रहा है वो मेरा कहुंसा है लीपियर है तो यह नॉन लीपियर है यह लीपियर है तो देखे यह कैसे repeat हो सकता है अगर केवल January और February का calendar होगा फरवरी में यह 29 की हो जाएगी फरवरी तो उस calendar क्या हो जाएगा आगे से change हो जाएगा फरवरी March जो होगा वो calendar Monday बल जाएगा तो यह कभी भी उसका calendar का repetition नहीं होगा तो हम लोग क्या करेंगे आगे बढ़ जाएंगे हम लोग इसको नहीं लेंगे हम इस वाले repetition को नहीं लेंगे तो यह 7-day divided को कुछ नहीं अब आप आगे बढ़ जाएए जैसे ही आगे बढ़ेंगे देखे 12 में कितने हो जाएंगे अब 12 में करेंगे तो फिर again 2 हो जाएगा आगे आजाएए तो यां 13 में करेंगे 1 हो जाएगा 14 में करेंगे फिर again 1 extra days हो जाएगे 15 में करेंगे तो again 1 extra days हो जाएगा और 16 में करेंगे तो अब कितने हो जाएगे 2 हो जाएगे अब फिर से देखें count कर लिए, यहां तक तो 7 हो चुके थे आपके, यहां से count करिए, 2, 3, 4, 5, 2, 7, again 7 हो गया, देखें 7 divided by 7 हो रहा है, 0, यानि next वाला जो calendar है इसके, वो किसका repetition होगा, 2006 वाले का, तो देखें यह भी non-lipier है, यह भी non-lipier है, 2006 वाला जो calendar है, 2017 को क्या करेग रिपीट करेगा, जो 2006 का calendar है, वो है, same calendar, 2017 में मिलेगा, तो बहुत simple है, लेकिन हम लोग इसको एक trick के थुरू करेंगे, अगर इस तरह से करेंगे, तो बहुत time लग जाएगा, तो मैं आपको सामने एक बहुत simple सा trick बता जाएगा, वा स्केवल कुछ नहीं करना है, add कर देना है, और subtract कर देना है, add subtract कर देंगे, अपने आप ही answers निकल आएंगे, देखिए, अब आपको इसमें दिख रहा होगा, कि 2012 जो है, ये मेरा leap year है, और 2016 जो है, वो leap year है, तो अब देखिए, लेकिन जो इसके बीच पे जो year लिखे गए, वो हमारे non leap year है, तो यही repetition में आते है, आप देखिए, ये जो मेरा leap year होता है, तो leap year हमेशा after जो होता है, वो 28 days बाद ही आजा है, ये आप अपने एक note बना के लिख सकते हैं, कि leap year after 28 years ही repeat होता है, तो after 28 years के बाद ही repeat होगा, यानि अगर 2012 है, तो इसमें आप 28 कर दीजे ये years, तो ये जो होगा year जो भी होगा, तो 28 करेंगे, तो 240 में ही ये repeat करेंगा, तो अगर ये 16 है, तो इसमें भी आप 28 कर दीए, तो ये भी क्या होगा, 28 years बाद ही repeat होगा, मैंने आपको concept पहले ही बता दिया, आप इसको उसके थूरू, अगर concept के थूरू करेंगे, तो आप करके देख सकते हैं, आपको 240 में ही इसका repetition मिलेगा, अब बात कर लेते हैं, इन नौन लीपियर की, कि ये कैसे repeat करते हैं, अगर आप से कोई एक ऐसा year पूछा जा रहा हो, जो जिसके जश्ट पीछे आपको दिख जाए, कि वो क्या है, लीपियर है, जैसे अगर आप से कोई भी कलेंडर पूछा, यहां तो मैंने 213 ब 213 प्लस 6 करेंगे, तो 2019 का जो कलेंडर होगा, वो 213 को repeat करेगा, आप concept के थुरू इसको एक बार देख सकते हैं, और देखे, अगर पीछे की बात कर रहा है, यह पीछे किसका repetition है, तो आप minus 11 कर दीजे इस year में, तो 2013 में minus 11 करेंगे, तो minus 11 कर दीजे, कितना हो जाएगा, 222 यह तो वाला जो कलेंडर होगा, वो किसका repetition होगा, 2013 का repetition होगा, यह कंडिशन लागू होगी, यह तभी लागू होगी, जब जिसके जो कलेंडर आसे पूछा गया, उसके just पीछे क्या दिख जाए, लीप इयर दिख जाए, जैसे ही आपको यह लीप इयर दिखेगा, तो उस इसे ही आपको लीप इयर दिखा आगे, तो यह जब भी आगे, अगर आगे repetition की बात आएगी, तो आप उसमें क्या कर दिए, प्लस 11 कर दिजे, जैसे प्लस 11 करेंगे, तो यहाँ पर क्या कर दा, 2015 था, तो आप आगे करेंगे, तो 2000 कितना हो जाएगा, 26 हो जाएगा, ठीक, और अगर पीछे calendar की बात कर रहा है, तो आप इस year में केतना कर दिजे, माइनस 6 कर दिजे, तो आगे की repetition की बात करेंगा, तो प्लस 11 कर देना है, और पीछे की repetition कर रहा है, तो माइनस 6 कर देना है, बिल्कुल इसमें concept में बिल्कुल सिंपल दे, याद रखिएगा, कि एक एक दूसरे के उल्टे हैं, ये प्लस 6 आगे करते हैं, और पीछे माइनस 11, और इस वाली trick में क्या करता है, कि अगर आगे आपको year दिख रहा है, लीप year, तो ये आगे repetition में प्लस 11 कर देगा, और पीछे repetition में क्या कर देगा, माइनस 6 कर देगा, अब आप से अगर को ये कैस कलेंडर पुझा जाए, जिसके ना तो आगे लीप year हो, और नहीं पीछे लीप year हो, नहीं आगे लीप year है, और नहीं पीछे लीप year है, तो ये आगे भी repetition में जाएगा, तो प्लस 11 करेगा, और पीछे repetition के लिए जाएगा, तो माइनस 11 कर देगा, बहुत ही सिंपल हो अगर विह भी repetition करेगा, तो प्लस 11 कर दीजे, जैसा कि पहले books में दे रखा है, तो अभी मैने आपको फोरण जिक्स वाला, क्लीर किया था, कि वो क्या होगा अगर आप उसमें भी प्लस 6 कर सकते हैं प्लस 6 दे रखा है कुछ बुक्स में तो प्लस 6 करके लेकिन अगर आप प्लस 6 करेंगे तो देखे 220 वाला repeat करेगा देखे 220 और 214 दोनों अलग-अलग हैं ये non leap year है और 220 मेरा क्या है लीप year है तो ये कभी भी repeat पे नहीं आएंगे क्यूंकि वो leap year हो जाएगा और ये non leap year हो जाएगा तो हम लोग कभी भी इसको repeat पे नहीं ले जाएंगे इसलिए हमेशा इसमें क्या करते हैं प्लस 11 year कर देते हैं और पीछे क्या करते हैं माइनस 11 कर ले तो इस चीज को लिए आप अगर आप ऐस तरह से कर रहे हैं तो वो थोड़ा से गलत है आप इस चीज को पैटन को फालो कर सकते हैं thank you so much आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं share कर सकते हैं comment करते हैं thank you